हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार। मेरा नाम है तान्या और आज हम लोग करने वाले हैं बेटा आपका चैप्टर जिसका नाम है packing. ऑलराइट, तो नाम सुन के तो यार लगता है बड़ा ही आसान सा चैप्टर है, है ना, और करना ही क्या है अपने को, तो सिर्फ packing करनी है। तो अक्सर जब भी आप लोग कहीं जाते हो, है ना, या फिर घूमने जा रहे हो, पिकनिक्स पे जा रहे हो, एनीवेयर, चाहे packing छोटी हो या फिर आपको दो तीन दिन के लिए करनी पड़ती हो, बहुत ही ज़्यादा एफर्ट वाला काम होता है। हमसे बेड से उठा के कपड़े अंदर नहीं रखे जाते कबर्ड में, उन्हें नहीं अरेंज किया जाता। तो हम लोग इतने दिन के कपड़े एक बैग में कैसे अरेंज करें, क्या सामान रखें, क्या खाएं, क्या पिएं, this is a hassle, right. तो आज हम ऐसी ही एक स्टोरी के बारे में पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर में यार कुछ भी नहीं है, ठीक है, एक ही बात को बार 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 फनी तरीके से तुम्हें बता रखा है, that's it. तो बहुत ही सिंपल तरीके से अपन ये चैप्टर वन शॉट में ख़त्म कर देंगे। तो सबसे पहले अपन पढ़ेंगे हमारे ऑथर के बारे में, which is a very important thing, right. जब भी मैं तुम्हें पढ़ाती हूँ, मैं हमेशा बोलती हूँ कि ऑथर या फिर पोएट के बारे में जानना is very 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 necessary. All right, so let's start. तो बेसिकली ये जो चैप्टर है, कूल, ये किसने लिखा है? ये लिखा है बेटा जेरोम ने। ऑल राइट, तो ये बेसिकली एक three man in the boat करके, अगर आप लोग आगे टेंथ में I guess आप पढ़ोगे, अगर आपके स्कूल में लगेगी एक novel, this is a comic travelogue. मतलब ये जो पूरी इनकी यात्रा थी ना, इनके बारे में इन्होंने बड़े ही हास्य तरीके से, बहुत ही कॉमिक तरीके से लिखा है। किसमें? Three man in the boat में। उसका एक छोटा सा पार्ट तुम लोगों को दे रखा है इस चैप्टर में दिखाने के लिए कि packing करना is not an easy task. ठीक, तुम्हें क्या लगता है यूं हो जाती है? नहीं होती यूं, ठीक है, बहुत टाइम लगता है। कुछ लोग ओवर कॉन्फिडेंट होते हैं, हाँ मेरे को तो आता है, है ही क्या, दो कपड़े रखने हैं, खाने का सामान रखना है, ऐसे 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 भरना है, but at the end moment, last moment पे कुछ ना कुछ मिस ज़रूर हो जाता है, राइट right? मुझे कमेंट करके बताना ऐसा हुआ है कि नहीं। ऑल राइट, चलो। सो बेटा, he was an English writer of course and humorist, best known for the comic travelogue Three Men in the Boat. All right, तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि वह एक इंग्लिश लेखक थे और ह्यूमरिस्ट थे, यानी कि जितने भी उनके वर्क्स हैं उनमें ह्यूमर बहुत था, है ना, कॉमिक तरीके से चीज़ों को वह बताते थे। चलिए, तो ये जो packing है ना, ये एक पार्ट है जो किससे लिया गया है, three man in the boat से लिया गया है। ऑल राइट, इसमें इसको पढ़ते हुए ना आपको बहुत हंसी आने वाली है, आपको कई बार ये भी लगने वाला है कि ओ शिट, ये इन्होंने क्या किया, ठीक। तो this is a humorous chapter पूरा का पूरा, ठीक, यानी कि बहुत ही कॉमिक इफेक्ट पेश करेगा आप लोगों के आगे कि किस तरीके से कंफ्यूजन क्रिएट होती है, मेस होता है, किनके द्वारा, इस चैप्टर में जो लोग हैं, जो कैरेक्टर्स हैं, उनके द्वारा।
इन टोटल चार कैरेक्टर्स हैं और आप देखोगे कि वो चारों ही कितने तुर्रम खाएं। ओके, हु आर इनएक्सपीरियंस्ड, यानी कि बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं है, अनुभव नहीं है उनमें, क्या करने का, packing करने का। It exposes the utter clumsiness of the three friends, Jerome, George and Horace. Now you may be wondering कि मैम ने तो बोला चार कैरेक्टर्स हैं, यहाँ पे तीन लिखे हैं, वो चौथा थोड़ा मेहमान है, आएगा अभी बाद में आएगा, ठीक। तो अटर क्लमजीनेस यानी किस तरीके से, कितने क्लमजी तरीके से, कितना मेस वो लोग स्प्रेड कर देते हैं एक packing के टास्क में, वो आपको इस चैप्टर में देखने मिलने वाला है, ठीक है। तो तीन लोग हैं, जेरोम, जॉर्ज और हैरिस। अभी स्टार्टिंग में ये कहाँ जा रहे हैं, ये एक यात्रा पे जा रहे हैं, इन्हें कहीं पे ट्रैवल करना है जिसके लिए इन्हें packing करनी है, ठीक। अब ये packing किस तरीके से करते हैं वो अपन यहाँ से देखना शुरू करेंगे। लिखा है I said I would pack, I rather pride myself on my packing. Pride is basically proud, किसी चीज पे गर्व होना होता है ना। हम लोग अक्सर ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं कि नहीं, मतलब कुछ कुछ चीजों के लिए। ये, ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है, मैं तो यू कर दूंगा, तेरा भाई तो प्रो है, ठीक है। मतलब ऐसे ऐसे एटीट्यूड आता है हमें कि हम तो यू कर देंगे, देखते जाओ। तो ऐसी एटीट्यूड बस हमारे नरेटर में था यहाँ पे, जो जेरोम है, ठीक है। बोलते हैं मैंने बोला कि मैं करूंगा पैक, ठीक है, मेरे को मेरी packing पे बहुत गर्व है, ठीक है, मैं कर लूंगा पैक। उसके बाद बोलते हैं packing is one of those many things that I feel I know more about than any other person living. बोलते हैं मुझे ऐसा लगता है कि जो मेरी packing की कला है ना, जो मेरी packing की स्किल है, ठीक है, वो मेरे को इतने अच्छे से आती है, मतलब मैं बेस्ट हूँ। जितने लोगों को मैं जानता हूँ उन सब में से packing में कौन बेस्ट है भाई, मैं बेस्ट हूँ, ठीक। It surprises me myself sometimes how many such things there are. बोलते हैं ऐसी और भी ना कई चीज़ें होंगी जिनमें मैं बहुत ही ज़्यादा ग्रेट हूँ, है ना, जिसमें मतलब मैं बहुत ज़्यादा बेस्ट कर लेता हूँ, पर ये जो packing की कला है, ओ हो हो हो। So the narrator is over confident here कि जिस हिसाब से मेरे को आती है ना packing, उस हिसाब से तो भैया कोई कर ही नहीं सकता, ठीक है। आगे देखो अभी क्या गुण खिलाएगा। I impressed the fact upon George and Harris and told them that they had better leave the whole matter entirely to me. तो बेटा जो बेसिकली इंपॉर्टेंट मीनिंग्स हैं वो मैंने ब्रैकेट में लिख दिए। I impress the fact upon George and Harris, यानी कि यहाँ पर इस पिक्चर में जो उसके दो दोस्त हैं, एक तो नरेटर है जेरोम, ठीक है। अच्छा एक और चीज बेटा प्लीज ध्यान से सुनिएगा, ठीक, क्योंकि मैं अक्सर देखती हूँ कि जब भी चल रहा होता है तो आप लोग अपनी ही बातों में लगे हुए होते हो, है ना। कुछ बच्चे जो जेन्युइनली पढ़ने आते हैं इवन वो भी कमेंट करते हैं कि मैम यहाँ पे क्या चल रहा है, तो प्लीज़ पढ़ने आए हैं अपन पढ़ के जाएँगे। ऑल राइट, तो सबका ध्यान अपने को यहाँ पर चाहिए और ध्यान से सुनो, क्योंकि थोड़ा सा ना जैसे ये packing की कला इनकी क्लमजी है, वैसे ये चैप्टर भी थोड़ा सा क्लमजी है, बट ध्यान से सुनोगे तो समझ में आ जाएगा। ऑल राइट, तो क्या लिखा है यहाँ पर बच्चे? लिखा है कि मैंने ये जो फैक्ट था ना कि packing मुझ पे छोड़ दो मैं अच्छे से कर लूंगा, ये मैंने जॉर्ज और हैरिस को बोला, ठीक है। मैंने बोला कि इंटायरली यानी कि कंप्लीटली पूरा का पूरा ये जो मैटर है ना वो तुम दोनों मुझ पे छोड़ दो। They fell into the suggestion with a readiness that had something uncanny about it. ठीक है, रेडीनेस यानी बहुत ही जल्दी, बहुत ही एक्साइटेड तरीके से, बहुत ही उत्सुक हो गए। मतलब एकदम से जैसे क्या होता है, मम्मियाँ बोलती है घर पे यार कुछ तो मदद करा दे, आ, कभी कोई मदद ही नहीं कराता यार, तू तो है ना जा जाके कपड़े ही दे आ धोबी को, या थोड़े ये ले, थोड़ी चॉपिंग में ही मदद कर दे, आलू काट दे, टमाटर काट दे। और जैसी करने वाले होते हो वैसी मम्मी ले ला मैं कर देती हूँ, हाँ लो कर लो, ऐसा वाला एटीट्यूड होता है कि नहीं? बिल्कुल सेम यहाँ पर था। जैसे उसने बोला कि यार ये तो पूरा टास्क में मैं एकदम you know एकदम प्रो हूँ, मुझ पे छोड़ दो ये, वो एकदम से बोलते ठीक है, एकदम से उत्सुक होके एक्साइटमेंट में बोलते ठीक है ठीक है ठीक है। और ये पूरी चीज हमारा जो नरेटर है उसको बहुत ही स्ट्रेंज, बहुत ही अजीब सी लगती है कि कुछ तो गड़बड़ है, ऐसे कैसे ये मान गए एकदम से, ठीक है। George spread himself over the easy chair and Harris cocked his legs on the table. Cocked यानी जब भी आप लोग ऐसे करके बैठते हो तो आपकी जो नीज हैं, जो घुटने हैं वो बेंट होते हैं, राइट, उसको बोलते हैं कॉक्ड। तो अब आप यहाँ पे पिक्चर में भी देख रहे होगे कि जो जॉर्ज है वो तो आराम से इस चेयर पे जाके बैठ गया, ठीक है, और हैरिस जो है वो बैठ के टेबल पे अपने लेग्स स्प्रेड कर रहा है। This was hardly what I intended. Intended यानी जो मैं बोलना चाह रहा था ये वो था ही नहीं, मेरे बोलने का मतलब ये था ही नहीं कि पूरा काम तुम लोग मेरे सर पे छोड़ दो और कुछ जाके वहां पे बैठ जाओ। देख रहे हो, तो कभी-कभी होता है कुछ तुम्हारे फ्रेंड्स भी होंगे, कुछ मतलब ऐसे you know cousins भी होंगे कि जब भी घर आते हैं, बैठते हैं, खेलते हैं मस्त और फिर उठ के चले जाते हैं, राइट। दे डोंट बॉदर कि अपन मतलब थोड़ा सा सेट वेट कर दे, no they won't help you. हम में से कुछ होते हैं इग्नोर कर देते हैं, हम में से कुछ ये भी होते हैं कि बोलते हैं यार करके भी तो जा सकता था, मेरी मदद भी तो कर सकता था, हेल्प भी तो कर सकता था। ठीक, बिल्कुल सिमिलर तरीके से यहाँ पर जो हमारा नरेटर है वो क्या बोल रहा है, वो बोल रहा है यार कि मैंने ये तो नहीं बोला था कि सारा काम मुझ पे छोड़ दो, ठीक है ना। This was hardly what I intended, मेरे बोलने का ये मतलब बिल्कुल भी नहीं था।
What I had meant, of course, was that I should boss the job and that Harris and George should potter about under my directions. ठीक है, तो यहाँ पे पॉटर अबाउट क्या होता है? Potter about under my directions यानी जैसे जैसे मैं इंस्ट्रक्शंस दे रहा हूँ सिमिलर मैनर में उसी तरीके से वो लोग उस इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करें, मानते जाएं। ठीक है, तो बोलता है कि मैं तो बॉस करना चाहता था, like I should boss the job, यानी कि वो होता है ना सिर्फ ये बताना कि ये करो, ये वाला डाल दे बैग में, अच्छा बैग से वो निकाल ले, इसको ऐसे कर दे, सुपरवाइज करना। बोलता है कि मुझे तो सिर्फ बताना था कि मुझ में वो कला अच्छी है, मुझे सिर्फ सुपरवाइज करना है, ठीक है, मुझे ये सब नहीं करना, मतलब पूरा का पूरा काम मुझ पे छोड़ दिया, this was hardly I intended. ठीक है, I pushing them aside every now and then with oh you here let me do it. मतलब एक वो होता है ना अपना थोड़ा रुतबा दिखाना दोस्तों के आगे कि हाँ तुझसे नहीं हो रहा मैं करता हूँ, वो करना चाहता था यहाँ पे। ठीक है, तो बोलता है कि जो मेरा मतलब था कहने का वो ये था कि मैं इस पूरी जॉब को क्या करूँगा, बॉस करूँगा, सुपरवाइज करूँगा, और जो हैरिस और जॉर्ज हैं उन्हें क्या करना है, मेरी जो इंस्ट्रक्शंस हैं उन्हें फॉलो करना है, ठीक है, और जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे वैसे उन्हें काम करना है। फिर मैं उन्हें ऐसे, मतलब मैं ऐसे बोलता जाता उनके पास और मैं बोलता अरे ये ऐसे नहीं होगा, लाओ let me show you how to do it, all right clear, चलो। There you are, simple enough, really teaching them as you might say. बोलते क्या करना चाहता था मैं, मैं उन्हें ये बोलना चाहता था कि जैसे मैं उन्हें सिखाया कि ये वाला काम ऐसे होगा, तो अब मैं उन्हें अप्रिशिएट भी कर रहा हूँ कि देयर यू आर, हाँ हाँ बिल्कुल वैसी वैसी करना है, कि मैं उनको सिखाऊं कि ये जो packing का काम है ये होता कैसे है। They are taking it in the way they did irritated me. Taking it in यानी जिस तरीके से उन लोगों ने मेरी बात को गलत समझा उससे मैं बहुत ज़्यादा इरिटेट हो गया। कि मैंने बोला कि मैं मतलब सारा ये तो मुद्दा मेरे पे छोड़ दो, जाके अपना बैठ गए, तो इससे मैं बहुत ज़्यादा इरिटेट हो गया। इतना सारे बच्चों को क्लियर है? ऑल राइट, चलो। There is nothing does irritate me more than seeing other people sitting about doing nothing when I'm working. भाई ये ना, ये बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम है। ठीक, लिखा है कि ऐसा कुछ भी नहीं है जो मुझे इस चीज से ज्यादा इरिटेट करता हो कि जब मैं काम कर रहा हूँ दूसरे लोग बैठे हुए और कुछ नहीं कर रहे, they are doing absolutely nothing when I am working. ऐसा होता है ना कि यार अक्सर मतलब हम लोग भी बहुत इरिटेट हो जाते हैं अगर सारा काम हम ही कर रहे हैं और तुम्हारा दोस्त मतलब ये मान लो कि वो कुछ कर ही नहीं रहा है, ठीक है, अगर मान लो कि आपको कार्य मिला है रूम साफ करने का, आपका दोस्त आया हुआ है या आपका भाई है, कुछ नहीं कर रहा, आप ही सारा काम कर रहे हो, उसे देख के गुस्सा चढ़ेगा कि ओए हेल्प नहीं कर सकता मेरी। तो बिल्कुल वैसे ही हमारे जो नरेटर हैं वो यही बोल रहे हैं कि भाई मुझे ना सबसे ज़्यादा गुस्सा तब आता है जब मैं लोगों को खाली बैठा हुआ देखता हूँ, स्पेशली जब मैं काम कर रहा होता हूँ। ओके, नेक्स्ट बोल रहा आगे, I lived with a man once. अभी अपनी स्टोरी बता रहा है कि मैं पहले एक ऐसे आदमी के साथ रहता था who used to make me mad that way. बोलता वो मुझे ना इसी तरीके से पागल किया करता था। ठीक है, क्या करता था? He would loll on the sofa. Loll का मतलब क्या होता है बेटा? रिलैक्स। कि खुद तो वो सोफे पे जाके मस्त एकदम रिलैक्स करता था, लेटा पड़ा रहता था। And watch me doing things by the hour together. ठीक है, doing things by the hour together का मतलब क्या होता है? कॉन्टिन्यूसली फॉर मेनी आवर्स, यानी कि देख रहा है कि मैं इतने घंटों से काम लगातार किए जा रहा हूँ, किए जा रहा हूँ, पर वो बिल्कुल भी मुझे हेल्प के लिए ऑफर नहीं करता, पूरे टाइम रिलैक्स ही करता रहता सोफे पे। ऐसा था मेरा रूममेट, है ना, एक आदमी जिसके साथ मैं रहा करता था। He said it did him real good to look at me messing about. ठीक है, अब वो बोलता है कि वो जो आदमी था, जो रूममेट था उसका, वो बोला करता था कि भाई चाहे messing about is basically working, working चाहे तुम बेमतलब का भी कोई काम कर रहे हो, तो बोलता है कि चाहे तू घंटों लगा रहे काम में, कोई ढंग का काम कर या बेमतलब का काम कर, मुझे बड़ा मजा आता है ऐसे तुझे देखकर काम करते हुए। ऐसे वो आदमी किसको कहा करता था? हमारे नरेटर को। Now I am not like that, I can't sit still and see another man slaving and working. अब नरेटर क्या बोल रहे हैं कि यार मैं ऐसा नहीं हूँ, ठीक है, स्टिल मतलब खाली, आइडल, कि मैं खाली नहीं बैठ सकता और मैं नहीं देख सकता कि मैं बिल्कुल खाली बैठा हूँ और सामने वाला इंसान मजदूरी किए जा रहा है, काम किए जा रहा है, है ना। बेसिकली स्लेविंग एंड वर्किंग का यहाँ पे क्या मतलब है? वेरी हार्ड वर्क, कि कोई मतलब लगा हुआ है और मैं मस्त सोफे पे यूं करके मस्त अपना बैठा हुआ हूँ, तो मुझे ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं पसंद। I want to get up and superintend and walk round with my hands in my pockets and tell him what to do. यहाँ पर ये एक लेवल ऊपर है, ठीक है, ये नहीं बोल रहे कि मैं हेल्प कराऊंगा, बोल रहे हैं कि मैं मतलब what I want to do basically मैं चाहता हूँ कि मैं खड़ा हूँ और सुपरिटेंड करूँ, यानी कि सुपरवाइज करूँ लोगों को, बॉस करूँ कि क्या काम कैसे होना चाहिए। अपने दोनों हाथ अपने पॉकेट्स में डालूं और मस्त मैं घूमता जाऊं, चक्कर लगाता जाऊं और देखता जाऊं कि यार कौन सा काम कैसे होना चाहिए। बोलते कि यार ये मेरा एनर्जेटिक नेचर है, आई कांट हेल्प इट, मतलब ये मेरा स्वभाव है, अब मैं इसको कैसे बदल सकता हूँ।
तो जहाँ एक तरफ वो बोल रहे हैं कि यार मेरे को बिल्कुल नहीं पसंद कि कोई मतलब ऐसे मेरे आगे काम कर रहा है और मैं खाली बैठा हूँ, वही दूसरी तरफ ये बोल रहे हैं कि मैं ये चाहता हूँ कि मैं काम ना करूँ, बस मैं ऐसे अपने ज़रा हाथ पीछे करके और मस्त अपना घूमूं और उन्हें बताता रहूँ कि कौन सा काम कैसे होना चाहिए। However, I did not say anything but started the packing. अब क्या होता है भाई, अब जो हमारे नरेटर होते हैं वो बिना कुछ कहे packing स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। It seemed a longer job than I had thought it was going to be. क्या बोलता है, बोलता है यार मेरे को लगा था कि इतना टाइम नहीं लगेगा, पर बहुत टाइम लग गया packing में। But I got the bag finished at last. क्या बोलते हैं, बोलते हैं कि फाइनली मैंने क्या किया, फाइनली वो जो बैग था वो मैंने पैक किया। And sat on it and strapped it. Strapped is basically closed it, बंद कर दिया, जिप लगा दी बैग की। बोलता है बहुत टाइम लग गया। अच्छा अक्सर ऐसा होता है ना, हम दिमाग में सोच रहे होते हैं यार packing, दो कपड़े रखने हैं, दो जूते रखने हैं, एक पानी की बोतल रखनी है, पाँच मिनट का काम है। और जब एक्चुअली करने बैठते हैं तो वो पाँच मिनट के काम में घंटा लग जाता है। तो वैसे ही बोल रहे हैं कि भाई मैंने बिना कुछ कहे जब मैंने देखा कि भाई कुछ नहीं कर रहे, जाके मस्त ये लोग फैल के बैठ गए हैं, तो मैं चुप रहा और मैंने अपनी packing शुरू कर दी, ठीक है ना। पर जितना मैंने सोचा था उससे ज़्यादा टाइम लग गया, बट फाइनली मैंने बैग को पैक किया और भैया जिप लगा दी। अब क्या होता है, Ain't you going to put the boots in, said Harris. तो अब हैरिस क्या बोलता है कि अरे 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 वो बूट्स नहीं डालोगे क्या तुम अंदर अपने? And I looked around and found had forgotten them. क्या बोलता है कि यार मैंने तब देखा जैसे ही उसने मुझे याद दिलाया हैरिस ने कि बूट्स तो बाहर ही रह गए, तो मैंने देखा और फिर मुझे एहसास हुआ कि अरे यार मैं तो इन्हें रखना भूल ही गया। That's just like Harris. He couldn't have said a word until I'd got the bag shut and strapped, of course. बोलता है कि बिल्कुल ये हैरिस ने क्या किया, ये हैरिस ही है, बोलता है हैरिस ऐसा ही है कि जब मैं packing कर रहा था तब वो कुछ नहीं बोल पाया कि अरे बूट्स भी रख ले। उसने इंतजार किया कि मैं पूरा बैग पैक कर लूं, उसकी जिप लगा दूं, उसे साइड रख दूं, और तब वो मुझे याद दिला रहा है कि अरे देखो तुम्हारे बूट्स तो बाहर रह गए। एंड जॉर्ज लाफ्ट, बोलता है इस बात पे जॉर्ज हंसने लगा। One of those irritating senseless laugh of his. अब भाई ऑब्वियसली जब हम काम करके हटे होते हैं ना और हमें पता चलता है कि फिर से सब करना पड़ेगा, तो हम तो बहुत गुस्से में होते हैं, और इस बात पे अगर कोई हंस दे तो बस मन करता है क्या ही कर दे। तो वैसे ही उसको उसकी हंसी बहुत इरिटेटिंग लग रही थी, कह रहे थे उसकी हंसी का कोई सेंस नहीं है, why is even laughing, they do make me so wild. So wild यानी यहाँ पर क्या है, एंग्री। तो यार मुझे बहुत ज़्यादा पागल कर देते हैं, मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा दिला देते हैं।
I opened the bag and packed the boots in, and then just I was going to close it, a horrible idea occurred. अब क्या हुआ, अब भाई उसने बैग को खोला और बूट्स बैग के अंदर रख दिए, ठीक है, और बोलता है कि जैसे ही दोबारा से मैं उसको बंद करने वाला था, एक बहुत ही हॉरिबल, बहुत ही भयानक आइडिया मुझे आया। Had I packed my toothbrush, तो वो आइडिया, वो विचार क्या था कि यार मैंने मेरा टूथब्रश रखा कि नहीं। अच्छा, ऐसा बहुत बार होता है, आप लोगों के साथ होता है कि नहीं, मुझे जानने मतलब I am very excited to know all of that. तो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि ऐसा होता है या नहीं कि जब भी आप लोग you know pack कर रहे होते हो, कर चुके होते हो, तो आपको एकदम से याद आता है उप्स ईयरफोन्स रह गए, उप्स टूथब्रश रह गया, अरे चार्जर तो रखा ही नहीं। ऐसा होता है कि नहीं? I don't know how it is, but I never do know whether I have packed my toothbrush. अब ऐसा भी होता है कि हमें पता ही नहीं होता हमने रखा है कि नहीं। तो वैसे ही यहाँ पे जेरोम के साथ होता है, वो बोलता है यार पता नहीं ये चीज़ मतलब कैसे होती है, पर हमेशा हमेशा जब भी मैं packing करता हूँ तो मैं अक्सर भूल जाता हूँ कि यार क्या मैंने मेरा टूथब्रश पैक किया भी है या फिर नहीं किया। ऑल राइट, चलिए। My toothbrush is a thing that haunts me when I'm traveling. Haunts me यानी गिव्स ट्रबल, बहुत परेशान करता है ये टूथब्रश मेरे को जब भी मैं कहीं पर यात्रा करने वाला होता हूँ। And makes my life a misery. Misery यानी फुल ऑफ ट्रबल, कि मेरी जिंदगी में बस परेशानियां खड़ी कर देता है। I dream that I haven't packed it and wake up in a cold perspiration and get out of bed and hunt for it. अब देखो क्या बोलता है, बोलता है कि ना मुझे ऐसा लगता है जैसे अगर मान लो मैंने रात में सब packing कर दी है अगली सुबह मुझे निकलना है, तो हमेशा you know मेरे mind, back of the mind में चलता रहता है कि यार मैंने पैक नहीं किया, नहीं किया, नहीं किया। और फिर मैं एकदम से है ना कोल्ड पर्सपिरेशन यानी स्टेट ऑफ एक्सट्रीम वरी, बहुत ही ज़्यादा घबरा के मैं उठता हूँ, है ना, और अपने टूथब्रश को हर जगह ढूँढने लगता हूँ कि ये आखिर है कहाँ। And in the morning I pack it before I have used it. अब क्या होता है कि सुबह भाई बंदे को ब्रश तो करना है, पर मैं पैक ऑलरेडी कर चुका होता हूँ, फिर मुझे याद आता है यार अभी तो मुझे ब्रश करना है तभी तो पैक करूंगा। अब क्या करना होता है कि भाई दोबारा अनपैक करना होता है बैग को, फिर निकालता हूँ मैं। It is always the last thing I turn out of the bag and then I repack and I forget it and have to rush upstairs for it at the last moment and carry it to the railway station wrapped up in my pocket handkerchief. Oh ma'am, बहुत ही बड़ा सेंटेंस था, क्या बोल गए आप।
बेटा देखो तुम्हारे दुख से मैं वाकिफ हूँ, ठीक है, क्योंकि <laughs> आई अंडरस्टैंड के बहुत ही बड़ा सेंटेंस है और इसमें लिखा कुछ भी नहीं है। देखो सुनो मेरी बात, क्या लिखा है इसमें। सुबह सुबह मैं क्या करता हूँ, जैसे ही टूथब्रश मिलता है उसको पैक कर देता हूँ। फिर थोड़ी देर बाद मुझे ख्याल आता है कि अरे यार मेरे को तो अभी इसको यूज़ भी करना है, like I have to brush my teeth, right. तो मैं क्या करता हूँ, दोबारा से बैग को अनपैक करता हूँ ताकि भाई मुझे ब्रश उसमें से मिले, ठीक। और फिर मैं उसको पैक करना भूल जाता हूँ, भाई ठीक है मैंने ब्रश किया, मैं भूल गया और नीचे आ गया, घर से निकलने वाला हो गया। तभी मुझे क्या करना होता है, ऊपर फटाफट मैं भागता हुआ जाता हूँ बिल्कुल लास्ट मोमेंट में, ठीक है। और फिर मैं उसको रेलवे स्टेशन तक कैसे लाता हूँ, रैप्ड यानी कि कवर करके। जो मेरा रुमाल होता है फिर मुझे उसमें कवर करना होता है क्योंकि मैं लेट हो रहा होता हूँ, ठीक है ना। और फिर अपनी पॉकेट में रखता हूँ और फिर उसको रेलवे स्टेशन तक लेके आता हूँ। अब क्लियर है? चलो next. Of course I had to turn every mortal thing out now and of course I could not find it. Every mortal thing यानी हर चीज जो अभी है, एवरीथिंग दैट एग्जिस्ट। बोलता है उसको ढूँढने के लिए ना, जो वो हर तमाम चीज़ मेरे बैग में होती है मुझे उसको बाहर निकालना होता है, ठीक है ना, और मुझे वो तब भी नहीं मिलता। I rummaged the things up into much the same state that they must have been before the <laughs> world was created, and when chaos reigned, I dreamed that I haven't packed it. अब यहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ पे बेटा रमेश मतलब होता है बहुत जल्दी जल्दी जल्दबाजी में चीज़ों को निकालना, चीज़ों को ढूंढना, ठीक है। तो बोलता है कि जब मैं अपना टूथब्रश ढूंढ रहा होता हूँ ना, ठीक है, तो मुझे सारी बैग की चीज़ें इधर उधर तमाम चीज़ें हटानी पड़ती हैं, राइट। तो वो जो हालत होती है ना उस टाइम वो बिल्कुल वैसे हो जाती है कि जब ये विश्व बना होगा उससे पहले जितनी चीज़ें उल जुलूल टाइप की पड़ी होंगी ना, इतनी मैसी होंगी, बिल्कुल वैसे ही हालत हो जाती है जब उस टाइम पे, ठीक है ना, जब ये वर्ल्ड बना होगा तब जो केओस हुआ होगा ना, तब जो परेशानियां आई होंगी, दिक्कतें आई होंगी, तब जितना सारा फैला हुआ हुआ होगा, सेम स्टेट में यहाँ पर तब हो जाता है जब मैं अपना टूथब्रश फाइंड कर रहा होता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट है I dream that I haven't packed it. भाई अब मैं क्या करता हूँ, ऑब्वियसली मेरे को ऐसा लगता है कि मैंने वो पैक नहीं किया। And wake up in cold perspiration and get out of bed and hunt for it. The line has been repeated. Of course I found George and Harry's 18 times over, but I couldn't find my own. बोलता है कि भाई मुझे जो जॉर्ज और हैरिस है ना उनका ब्रश भी मिल जाता है कितनी बार, 18 से ज़्यादा बार, पर मेरे को मेरे खुद का ब्रश नहीं मिलता।
I put the things back one by one and held everything up and shook it. अब भाई ढूंढ रहा है, ठीक है, सारी चीजें निकाल रहा है, देख रहा है, फिर निकाल रहा है, फिर ऐसे ऐसे कर रहा है कि भाई निकल जा, नहीं है, ठीक। Then I found it inside a boot. कहाँ पे मिला? जो मेरा बूट है, जो शूज है, उसके अंदर मिला। I repacked once more. अब क्या हुआ, दोबारा से मेरे को अपना बैग पैक करना पड़ा। When I had finished, George asked if the soap was in. अब क्या हुआ, अब जब मैंने फिर से पूरी packing फिनिश कर दी, इस बार अब जॉर्ज मुझसे पूछ रहा है कि भाई क्या तुमने साबुन रख लिया है ना, सोप रख लिया अंदर या नहीं रखा। I said I didn't care a hang. I didn't care a hang यानी मेरे को फर्क ही नहीं पड़ता, I am not bothered at all. अब वो इरिटेट हो चुका है, हालाँकि यार मैं कितनी बार इसको पैक करूँ, रीपैक करूँ, एक तो तुम दोनों ने कुछ किया नहीं। तो बोलता है यार मेरे को फर्क नहीं पड़ता कि अगर तुम्हारा सोप अंदर है या फिर वो अंदर नहीं है। And I slammed the bag shut and strapped it and found that I had packed my spectacles in it and had to <laughs> reopen it. क्या लिखा है उसने, बोल दिया कि यार मेरे को बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता तुम्हारे सोप से, ठीक है, चाहे वो बैग के अंदर है या फिर वो बैग के बाहर है। बोलता है आई स्लैम्ड, यानी कि बहुत ही तेजी से, बहुत ही तेज साउंड से, ठीक है, मैंने क्या किया, बैग को किया ऐसे बंद और लगाई उस पर जिप। और फिर मेरे को याद आया कि मेरे स्पेक्टिकल्स, मेरे चश्मे कहाँ हैं, अंदर ही रह गए और वो तो मुझे चाहिए। तो अब मुझे बैग फिर से क्या करना पड़ेगा, रीओपन करना पड़ेगा, फिर से मेरे बैग को मुझे खोलना पड़ेगा। It got shut up finally at 10:05 p.m. and then there remained the hampers to do. तो अब क्या हुआ कि भैया बैग की packing फाइनली खत्म हो गई दस बज के पाँच मिनट पे। पर अब क्या बचा था पैक करने के लिए? अब बची थी भैया स्मॉल स्मॉल बास्केट, जिन्हें हैम्पर बोलते हैं कि एक्स्ट्रा सामान, खाने पीने का सामान हो गया है ना, एक एक्स्ट्रा थैले भी तो होते हैं आपके पास, उन्हें पैक करना बचा था। Harris said that we should be wanting to start in less than 12 hours time and thought that he and George had better to do the rest, and I agreed and sat down and they had a go. क्या लिखा है बेटा यहाँ पे? यहाँ पे लिखा है कि आप छोटी छोटी बास्केट्स पड़ी हुई थी है ना, उन्हें पैक करना था। तो हैरिस बोलता है कि भाई 12 घंटे से भी कम का समय है, हमें निकलना है, ठीक है। तो अब जो बाकी का है रेस्ट, यानी जो भी रिमेनिंग पार्ट है, जो भी बच गया है, वो अब हम लोग पैक कर लेते हैं। तो इस पे I agreed, यानी कि जेरोम बोलता है, जेरोम ही हमें स्टोरी सुना रहे हैं, नरेटर हैं, कथावाचक हैं, बोल रहे हैं कि ठीक है मैं मान गया और मैं बैठ गया। And they had a go, they had a go यानी कि अब वो लोग इंजॉय करेंगे ये packing का काम।
They began in a light hearted spirit, evidently intending to show me how to do it. बोलता है कि उन्होंने ना packing शुरू करी कैसे, in a light hearted spirit, यानी कि बहुत ही ऐसे, ऐसा नहीं कि चलो यार करते हैं, नहीं, दे वर लाइक कि भाई चलो आ जाओ करते हैं, ठीक है, मतलब बिल्कुल भी सीरियस नहीं थे। बेसिकली वो ये दिखाना चाहते थे, इंटेंडिंग यानी डिजायर, यानी कि उनकी इच्छा क्या थी, क्या दिखाने की कि यार तुमने देखो कितना रायता फैलाया है, हम दिखाते हैं कि ये काम अपन कैसे करते हैं, ठीक है, मतलब अपन करके दिखाएंगे, तुम्हारा भाई करके दिखाएगा। तो ये वाली फीलिंग के साथ वो दोनों उठे कि ठीक है यार इसने बहुत ज़्यादा मेस कर दिया, देखो हमें देखो type. I made no comment, बोलता है मैंने कुछ नहीं बोला, I only waited, मैंने किया तो केवल क्या, इंतजार। With the exception of George, Harris is the worst packer in the world. Exception यानी हटाकर, किसको, जॉर्ज को हटा दो तो हैरिस कौन है, हैरिस उस दुनिया का वर्स्ट पैकर है। And I looked at the piles of plates and cups and kettles and bottles and jars and pies and stoves and cakes and tomatoes etc. Piles क्या होते हैं, हीप, ढेर, ठीक है। तो मैंने किसकी तरफ नजर फेराई, मैंने ऐसे नजर फेराई सारी प्लेट्स, कप, केटल, टोमेटोज की और कि अभी देखो तुम्हारा क्या हाल होने वाला है, तुम हैरिस के पल्ले पड़ने वाले हो। ऑल राइट, चलिए। And felt that the thing would soon become exciting. और बोलता है कि मुझे क्या लगा कि अब जो चीज़ें हैं ना वो अब एक्साइटिंग होने वाली है, इंटरेस्टिंग होने वाली है। बोलता है और वो चीज़ें हुई भी। देखो भाई क्या हुआ। They started with breaking a cup. हो गई गाड़ी शुरू। पहले उन्होंने क्या तोड़ा, कप। इंपॉर्टेंट है, ठीक है। They started with breaking a cup. किससे स्टार्ट हुए, क्या करना शुरू किया उन्होंने, पहले ही कप तोड़ दिया। That was the first thing they did. क्या हुआ, ये पहली चीज थी जो उन्होंने करी। They did that just to show you what they could do and to get you interested. क्या बोल रहा है, बोल रहा है <laughs> ये ना बहुत ही व्यंग्य तरीके से, बहुत ही ह्यूमरस तरीके से उन्होंने लिखा है। बोलते हैं कि अभी रुक जाओ, ये तो उन्होंने केवल आपको दिखाने के लिए किया है कि देखो हम अभी और क्या-क्या कर सकते हैं, है ना, और आपका जो रुचि है, जो आपका इंटरेस्ट है वो बना रहे, इसलिए उन्होंने अभी कप ही तोड़ा है। अभी आगे के नज़ारे देखो। Then Harris packed the strawberry jam on the top of a tomato. टमाटर के ऊपर स्ट्रॉबेरी जैम को पैक कर रहा है। And squashed it. Obviously tomato के ऊपर कुछ भी रखोगे वो पिचक जाएगा, राइट? तो यहाँ पर भी वही हुआ। And they had to pick out the tomato with a teaspoon. और उन्हें अब कहाँ कैसे निकालना पड़ा टोमेटो को, टीस्पून से, स्पून से बाहर निकाल रहे हो टोमेटो क्योंकि पूरा वो पिचक चुका है। And then it was George turn. अब किसकी बारी थी भैया, अब बारी थी जॉर्ज की। ही ट्रॉड ऑन, ट्रॉड मतलब पैर रख देना, किसके ऊपर, बटर के ऊपर। यहाँ पे देखो किसके ऊपर पैर रख दिया? बटर के ऊपर। I didn't say anything but I came over and sat on the edge of the table and watched them. अब यहाँ पर देख रहे हो नरेटर को, कह रहे मैंने कुछ नहीं बोला, मैं भी मस्त अब लुत्फ उठा रहा हूँ भाई, इन्होंने भी उठाया था मेरी बारी में, है ना। तो मैंने क्या किया, एज यानी बिल्कुल किनारे पे, टेबल के किनारे पे जाकर मस्त आके बैठ गया और उन्हें मैं देख रहा हूँ। Next, it irritated them more than anything I could have said. बोलता है कि ये देख करना अब वो बहुत ज़्यादा इरिटेट हो गए। I felt that. बोलता है मुझे पता था उन्हें कैसा लग रहा है, क्योंकि थोड़ी देर पहले यही चीज़ वो क्या कर रहे थे, मेरे साथ कर रहे थे। It made them nervous and excited and they stepped on things. अब वो नर्वस भी हो रहे थे, क्यों? कि भाई हम आए तो पूरी, मतलब भाई की इज्जत का सवाल है, ठीक है ना, आई तो पूरे उसमें थे कि भैया आज तो देखो करके ही दिखाएंगे packing, पर अब चीज़ें उल्टी हो रही थी, तो घबराहट में उन्होंने क्या किया, चीज़ों के ऊपर पैर रखना शुरू कर दिया। And put things behind them and then couldn't find them when they wanted them, and they packed the pies at the bottom and put heavy things on top and smashed the pies in. अब क्या किया उन्होंने कि जो भी हल्का सामान था, पेस्ट्रीज हो गई, पाइज हो गए, उनको तो नीचे पैक कर दिया और हैवी हैवी सामान उनके ऊपर रख दिया। तो ऑब्वियसली आप किसी हल्की चीज़ पर हैवी चीज़ रखोगे तो वो पिचकेगी, स्मैश होगी, तो वही चीज़ यहाँ पर भी हुई। All right. They upset salt over everything and asked for the butter. I never saw two men do more with one and, and two pence worth of butter in my whole life than they did. After George had got it off his slipper, they tried to put it in the kettle. अब यहाँ पर देखो क्या लिखा है, ठीक है, यहाँ पर लिखा है they upset salt over everything. उन्होंने क्या किया कि पूरे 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 उस पर एक तो सॉल्ट पूरा उन्होंने बिखेर दिया, ठीक है। अब बटर के साथ क्या हुआ, वो बोलता है मैंने कभी भी दो आदमियों को, ठीक है, ये जो बटर है टू पेंस वर्थ, यानी ज्यादा महंगा जो नहीं आता बटर, बटर महंगा आता है नहीं, ठीक, बोलते हैं मैंने कभी भी किसी इंसान को बटर के साथ इतना कुछ करते हुए नहीं देखा जितना मैंने इनको देख लिया, ठीक। अब जो उसने पैर रख दिया था जॉर्ज ने, राइट, बटर के ऊपर, तो उसने क्या किया, हटाया उसको, रिमूव किया अपनी स्लीपर से और उसको वो केटल के अंदर डालने की कोशिश कर रहे हैं। It wouldn't go in. अब बटर तो अंदर जा नहीं रहा। And what was in wouldn't come out, और जो अंदर था वो बाहर आ नहीं रहा। They did scrape it out at last and put it down on a chair. अब उन्होंने क्या किया, बटर को लेयर्स होती है, लेयर बाय लेयर हटा रहे हैं, ठीक है, और कहाँ पे रख दिया, चेयर के ऊपर रख दिया। अब जिस चेयर के ऊपर उन्होंने बटर को रखा उस चेयर पे हैरिस बैठ गया, ठीक है। देख रहे हो हैरिस का दिमाग, देख रहे हो यहाँ पर।
ऑल राइट, ठीक है, तो क्या लिखा है कि जिस चेयर के ऊपर उन्होंने बटर रखा था वहां पर हैरिस बैठ गया, and it stuck to him. अब हैरिस के पीछे लग गया बटर, ठीक है। And they went looking for it all over the room. <laughs> अब चेयर पे बटर है, बटर पे हैरिस है, ठीक है, और हैरिस खड़ा हुआ, बटर उसके पीछे है और वो पूरे रूम में ढूंढ रहे हैं कि बटर कहाँ है। अभी तो यही रखा था, कहाँ गया बटर? बटर तेरे पीछे है, पीछे मुड़, ठीक है। I'll take my oath, I put it down on the chair, said George. George के बोल रहा है, मैं कसम खा के बोल रहा हूँ, मैंने ना अभी अभी इसी चेयर पे रखा था बटर, ठीक है। और ऐसे स्टेयरिंग यानी घूरना, कॉन्स्टेंटली एक ही चीज को देखना। तो देखते हुए बोल रहा है कि यार मैंने ना अभी मैं पक्का बता रहा हूँ, मैंने यहीं पर रखा था butter. I saw you do it myself not a minute ago, said Harris. बोल रहा है हाँ हाँ मैंने तो खुद ने देखा था तुमने यहाँ पे रखा है, चेयर पे रखा है। अब जब तूने खुद ने देखा था तो तू वहां पे बैठा क्यों, ठीक है। Then they started round the room again looking for it. अब उन्होंने क्या किया, अब उन्होंने दोबारा से रूम में ढूंढना शुरू किया, ठीक है। And when they met again in the centre and stared at one another. एक बंदा इस डायरेक्शन में देख रहा है, एक बंदा उसमें, दोनों दोबारा आते हैं ढूंढ के, सेंटर में जब मिलते हैं एक दूसरे की तरफ घूरने लगते हैं। मोस्ट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, यानी कि यार इतनी मतलब ये ऑर्डिनरी क्या होता है, सामान्य, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी यानी कि भाई इतनी अजीब सी चीज ये क्या हो गई। जॉर्ज बोलता है सो मिस्टीरियस, यानी कि यार बहुत ही रहस्यमय चीज है, ये क्या हो गई। हैरिस बोलता है। Then George got round at the back of the Harris and saw it. अब हैरिस खड़ा है, जॉर्ज घूम के गया पीछे और देखता है कि वो रहा butter. Why here it is all the time, he exclaimed indignantly. ठीक है, यानी कि बहुत ही गुस्से में वो क्या बोलता है, यहाँ पर था ये पूरे टाइम से। वेयर क्राइड हैरिस, हैरिस बोलता है कहाँ पर, स्पिनिंग राउंड, स्पिनिंग राउंड ऐसे घूम गया कि कहाँ है, कहाँ है बटर, कहाँ है, ठीक है। स्टैंड स्टिल कांट यू। अब इस बात पे दोबारा जो जॉर्ज वो चिल्लाता है, बोलता है अरे एक जगह खड़ा हो जा, है ना। अब वो पीछे मुड़ रहा है ऑब्वियसली, तो क्या हो रहा है कि बटर तो पीछे ही है उसके, तो बोलता है एक जगह पे खड़ा रहे। रॉड जॉर्ज, यानी कि चिल्ला के बोलता है, he shouts flying after him and they got it off and packed it in the teapot. Finally क्या होता है, रिमूव, यानी कि वो जो लगा होता है पीछे उसको हटाते हैं और टी पॉट में डाल देते हैं। चलिए भैया, तो यहाँ पे टाइम आ गया आपको फोर्थ कैरेक्टर से इंट्रोड्यूस कराने का, ठीक है, जो कि कौन है, मॉन्टमोरेंसी। ऑल राइट, ये भाई उनका है पेट डॉग, नाम है किसका, पेट डॉग का। अब भाई वो भी इसमें शामिल है।
Montmorency's ambition in life is to get in the way and be sworn at. अब यहाँ पर हमारा जो नरेटर है वो क्या बोलता है कि इसका जो एम्बिशन है, जो लक्ष्य है ना इसका ज़िंदगी में, वो यही है कि ये दूसरों के कामों में आए और क्या करे, दूसरों से डांट खाए। यही इसका एकमात्र लक्ष्य है। ठीक है, ये कौन बता रहा है हमें? जिरोम बता रहा है। क्लियर? चलो। If he can swarm in anywhere where he particularly is not wanted and be a perfect nuisance and make people mad and have things thrown at his head, then he feels his day has <laughs> not been wasted. This is my favorite part पूरे चैप्टर में। यहाँ मुझे सबसे ज़्यादा हंसी आई थी। ठीक है, क्या बोलता है? स्क्वर्म इन का मतलब क्या होता है? इंट्रूड। इंट्रूड यानी जहाँ पर आपकी ज़रूरत नहीं है वहाँ पर आ जाना। बोलता है कि जहाँ पर उसकी ज़रूरत नहीं है, when we don't want him, जहाँ पे he is not needed और वांटेड, वहाँ पर वो जब घुस आता है और लोगों के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है, लोगों को गुस्सा दिलाता है, उन्हें एकदम पागल कर देता है। जब तक लोग उसके सर पे उठा के कोई चीज़ नहीं मार देते तब तक इसको संतुष्टि नहीं होती। और अगर ऐसा हो जाता है ना तब इसको लगता है कि ओहो चलो अब ठीक है, अब मेरा दिन जो है वो वेस्ट नहीं हुआ। समझ में आया? तो बहुत ही ह्यूमरस तरीके से इन्होंने इंट्रोडक्शन दिया अपने डॉगी का कि भाई इसका जो एकमात्र लक्ष्य है ना वो सिर्फ लोगों को परेशान करना है। ठीक है, ये चाहता है कि लोग इस पे चिल्लाएं और जहाँ पर इसकी ज़रूरत नहीं होती अगर ये वहाँ पर आ जाए, लोगों के लिए you know problems create कर दे, लोग पागल हो जाए, इसको मारने लगे, तब इसको सही लगता है, तब इसको लगता है कि ठीक है मेरा दिन अच्छा कटा है, वेस्ट नहीं हुआ। ऑलराइट, चलो। To get somebody to stumble over him and curse him steadily for an hour is his highest aim and object. क्या बोलता है? बोलता है जब तक, ठीक है, जब तक कोई इसको कर्स, कर्स यानी कि डांट ना दे, इस पे गुस्सा ना कर दे, स्ट्रेट एक घंटे तक इसे डांट ना पड़े, है ना, इस पे अपन कुछ मारे ना, तब तक इसे शांति नहीं मिलती। इसका एकमात्र ऑब्जेक्ट, एकमात्र एम लाइफ में यही है। And when he has succeeded in accomplishing, accomplishing यानी अचीव कर लेना, हासिल कर लेना, तो जब इसमें उसको सक्सेस मिल जाती है, जब वो इसको हासिल कर लेता है, his conceit becomes quite unbearable. Conceit यानी प्राइड, ठीक है, तो वो जो गर्व होता है ना, वो जो घमंड होता है इसका, ओ हो हो, बिल्कुल असहनीय हो जाता है। ठीक है, तब इसको लगता है ओह कुछ काम किया भाई ने। ठीक है, तो ऐसा है ये पेट डॉग। चलो, He came and sat down on things just when they were wanted to be packed. अब जैसे ही सामान सारा पैक होने वाला था, आकर उनके ऊपर बैठ गया। And he labored under the fixed belief that whenever Harris or George reached out their hand for anything, it was his cold, damp nose that they wanted.
क्या बोल रहा है? बोल रहा है जैसे ही पैक होने वाली थी चीजें उनके ऊपर जाके एक तो बैठ जाता है। लेबर्ड अंडर अ फिक्स बिलीफ, यानी उसकी ना एक स्पेसिफिक एक ही चीज मानना है उसका, क्या कि जब भी हैरिस और जॉर्ज ऐसे पैक कर रहे हैं, अपना कोई हाथ ऐसे बढ़ाएँगे किसी चीज को उठा के पैक करने के लिए, उसको लगेगा ये मेरी नोज ही चाहते हैं, तो अपनी नोज जाकर ऐसे कर लेगा उनके हाथ में रखने के लिए। All right, He put his leg into the jam and he worried the teaspoon and he pretended that the lemons were rats. ठीक है, क्या बोल रहे हैं कि अपना जो पैर है वो जैम में दे देता है, ठीक है ना। वरीड द टीस्पून यानी पूरे उन्हें बिखेर देता है। टीस्पून जो होती है, जो चम्मच होती है, उन्हें परेशान करके रख देता है, ठीक है, उनके ऊपर चढ़ जाता है। और कैसे एक्ट करता है, प्रिटेंड यानी एक्ट करना। उसको क्या लगता है, उसको लगता है कि ये जो नींबू है ना ये चूहे है, ठीक है, ये जो नींबू है ये रैट्स है। And got into the hamper, और बास्केट के अंदर बिल्कुल अपना मुँह वो घुसा लेता है। And killed three of them before Harris could land him with the frying pan. क्या करता है, नींबू को लग, उसको लगता है कि ये जो नींबू है ये चूहे हैं, तो बिल्कुल अंदर बास्केट में मुँह डाल लेता है और उन्हें ऐसे मारने लगता है, ठीक। और इससे पहले ये सब कर चुका होता है, मतलब हैरिस जो होता है वो फ्राइंग पैन से उसको मारता है, land him with the frying pan यानी हिट हिम, पर इससे पहले ही वो ये सब कर चुका होता है। Harris said I encouraged him. अब जैसे बच्चे बिगड़ जाते हैं तो लोग क्या कहते हैं, भाई आपने लाड कर रखा है, मम्मियों को बोलते हैं ना लाड पे से बिगाड़ रखा है। वैसे ही हैरिस क्या बोलता है कि भाई ये डॉगी को ना तुम ही एनकरेज करते हो जेरोम। I didn't encourage him. बोलता है यार मैं तो ऐसा कुछ नहीं करता। A dog like that doesn't want any encouragement. बोलता है इस तरीके के डॉगी को किसी एनकरेजमेंट की जरूरत नहीं है। It is the natural original sin that is born in him that makes him do things like that. बोलता है यार ये है ना जो, ये इसके अंदर है, ये बॉर्न ही पैदा ही ऐसा हुआ था, ठीक है, ये एक सिन है इसके अंदर, ठीक है, जो उससे ये सारी चीजें कराता है, ये नेचुरली है, ये मेरी एनकरेजमेंट के कारण नहीं है। अब जो packing है वो फाइनली बारह बज के पचास मिनट पे खत्म हुई। Harris sat on the big hamper, big hamper यानी कि बिग बास्केट के ऊपर बैठ गया। And he hoped that nothing would be found broken. एक तो बास्केट पे बैठ गया और फिर बैठ के बोल रहा है यार काश कुछ टूटा ना हो, ठीक है। George said if anything was broken it was broken, which reflection seemed to comfort him. ठीक है, अब जॉर्ज बोलता है किसी चीज को टूटना होगा वो ऑलरेडी टूट चुकी होगी, ठीक है, और इससे ये जो रिफ्लेक्शन है यानी कि ये जो थॉट है, ठीक है, ये उसको बहुत ही ज्यादा कंफर्ट यानी कि उसे लगता है हाँ चल यार अब ठीक है, जो टूटता होगा वो तो वैसे भी टूट चुका। He also said he was ready for bed. We were all ready for bed. Harris was to sleep with us that night and we went upstairs. तो हैरिस को वहीं पर रुकना था जेरोम और जॉर्ज के साथ उस रात, क्योंकि अगली सुबह उन्हें निकलना था, राइट। तो वो सारे सोने के लिए कहाँ जाते हैं, ऊपर, यानी कि उनका बेडरूम ऊपर होगा, तो इसलिए वो अपस्टेयर्स जाते हैं। We tossed for beds and Harris had to sleep with me.
क्या करते हैं, टॉस करते हैं बेड्स के लिए कि कौन किसके साथ सोएगा, और हैरिस को जेरोम के साथ सोना होता है। He said, do you prefer the inside और द आउटसाइड जे? ठीक है, I said I generally prefer to sleep inside the bed. Inside और आउटसाइड यानी कि भाई तुम्हें ब्लैंकेट चाहिए नहीं चाहिए, ठीक है ना, ब्लैंकेट के अंदर या बाहर, कहाँ कैसे सोते हो। तो वो बोलता है कि मैं जनरली प्रेफर करता हूँ टू स्लीप इनसाइड। हैरिस बोलता है इट वाज ऑड, ठीक है। जॉर्ज बोलता है कि भाई किस टाइम तुम्हें उठाऊं मैं, है ना, what time shall I wake you fellows. तो इस पे हैरिस बोलता है भैया सात बजे उठा देना, पर जेरोम बोलता है नहीं, नो, सिक्स बजे, छह बजे उठाना, because I wanted to write some letters, क्योंकि मुझे क्या करने हैं, थोड़े पत्र लिखने हैं, लेटर्स लिखने हैं। Harris and I had a bit of a row over it. Bit of a row यानी कि भाई हमारी थोड़ी सी क्या हो जाती है, आर्ग्यूमेंट हो जाती है। But at last split the difference. Split the difference यानी कि वो लोग साढ़े छः पे एग्री हो जाते हैं क्योंकि वो छः और सात के बीच में होती है, है ना। हैरिस बोलता है सात बजे, जेरोम बोलता है छः बजे, तो बीच में साढ़े छः पर वो लोग एग्री हो जाते हैं। थोड़ी सी आर्ग्यूमेंट होती है but then they agreed and said half past six. Wake us at six thirty George, we said. तो हमने जॉर्ज को क्या बोला कि भैया हमें साढ़े छः बजे आप उठा देना। जॉर्ज मेड नो आंसर, और जॉर्ज ने कोई जवाब नहीं दिया। And we found on going over that he had been asleep for some time, और फिर हमें ये पता चला कि भाई वो ऑलरेडी सो चुका है। So we place the bath where he could tumble into it on getting out in the morning and went to bed ourselves. हमने क्या किया कि इससे पहले, मतलब जब वो उठे, हमने क्या किया, थोड़ा सा वहाँ पे पानी वहाँ पे प्लेस कर दिया ताकि सुबह वो उठे, सो ही कुड टम्बल इन। और उसके बाद हम लोगों ने क्या किया कि हम लोग खुद भी सोने चले गए। All right, so this is an extract from Three Men in the Boat, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था। And this is the end of our chapter. तो आई होप कि आपको यार चैप्टर बहुत ही अच्छे से समझ में आया। ठीक है, चैप्टर में कुछ भी नहीं था, बेसिक चीज़ें थी कि भैया packing करने में, जिसे हम इतना हल्का टास्क समझते हैं कि यार ये तो चुटकियों का काम है, ठीक है, बट एक्चुअली packing करने में अपने को बहुत टाइम लगता है। तो अभी हम पढ़ेंगे थोड़ा सा कैरेक्टर स्केच, ठीक है, जो कि एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। सबसे पहले जेरोम का पढ़ेंगे। तो सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा वो ये है कि जेरोम आपका नरेटर है, ठीक है। Jerome is the narrator of the story and the events are depicted from his point of view, ठीक है। जितनी भी घटनाएं आपने देखी, जितने भी इवेंट्स आपने देखे, वो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से थे, उसके नजरिए से थे। हो सकता है जॉर्ज और हैरिस का नजरिया कुछ और हो, right. Next thing is he is over confident and rates his packing skills a bit too high.
क्या होता है उसे? ओवर कॉन्फिडेंट होता है वो किस चीज के लिए? अपनी packing स्किल्स के लिए कि यार मुझे तो बहुत अच्छे से packing आती है, right. He is also arrogant and expect his friends to carry out the tedious part of the packing. Tedious यानी बोरिंग, है ना, कि यार ये क्या काम है, मतलब सारा काम मेरे दोस्त करें और मैं सिर्फ ऑर्डर दूं, ये चाहता था वो, right. His friends however do not take him seriously. तो उसके जो दोस्त होते हैं वो उसको इतना सीरियसली नहीं लेते। And finally he has to struggle while trying to pack the bag. और फाइनली हम लोगों ने स्टोरी में क्या देखा कि उसी को एट द एंड बैग को पैक करना पड़ता है with lot of struggle and hassle. Jerome is बहुत क्लमजी एंड फॉरगेटफुल, है ना, तो भैया वो चीज़ों को भूल भी जाता है। His first, he first forgets to pack the shoes and they can't recall if he has put in his toothbrush or not. तो पहले तो अपने बूट्स पैक करना भूल जाता है, दूसरी चीज़ उसे याद नहीं रहता कि मैंने टूथब्रश को पैक किया है कि नहीं किया है। He unpacks the bag twice clumsily. Clumsily यानी जो चीज़ अरेंज नहीं है, ठीक है, बहुत ही मेसी तरीके से वो अनपैक करता है to accommodate the missing items, right, ताकि वो क्या कर पाए, ढूंढ पाए जो आइटम्स नहीं है उसमें और उन्हें डाल पाए। When his friend fumble while packing the hamper, he sits at the edge of the table. तो जब उसके जो दोस्त हैं वो उसकी बास्केट्स पैक कर रहे थे, ठीक है, और उसमें गड़बड़े हो रही थी, तो वो क्या कर रहा था, कोने में जाके जस्ट बैठ गया था, है ना, कहाँ पर, टेबल पे, और उन्हें देख रहा था, क्योंकि अब उसे लग रहा था कि उसकी बारी है सारे मजे करने की। However, he is an ordinary boy. पर अगर अपन इन सब बातों को छोड़े तो वो एक सामान्य लड़का है who ignores the shortcoming. Shortcoming यानी जो कमियां हैं अपने दोस्तों की, उन्हें इग्नोर करता है उसी तरीके से जैसे वो अपनी कमियों को इग्नोर करता है, ठीक है। तो हमने यही देखा जेरोम के बारे में कि स्टार्टिंग में तो ही वॉज वेरी कॉन्फिडेंट, है ना, हमें लगा कि भाई हमारे भैया बिल्कुल प्रो हैं एकदम packing स्किल्स में, बट फिर हमने बाद में देखा कि बिल्कुल भी अरेंज नहीं है, बहुत ही ज़्यादा क्लमजी है। नेक्स्ट आ जाओ जॉर्ज और हैरिस पे। जॉर्ज और हैरिस के बारे में बेटा हमने क्या पढ़ा कि जॉर्ज और हैरिस दोस्त हैं नरेटर के, जेरोम के, ठीक है, दोनों ही क्लमजी हैं, इल ऑर्गेनाइज्ड है, फॉरगेटफुल है और कैजुअल है जेरोम की ही तरह, ठीक। वह बहुत सारी गलतियां करते हैं, ठीक है, they commit mistakes even while doing ordinary task and keep repeating their mistake. जब कोई इतना भारी काम भी नहीं करना था, राइट, छोटी छोटी चीज़ों में, जैसे टमाटर के ऊपर उन्होंने जाम रख दिया, तो ये सारी चीज़ें भी वो अच्छे से नहीं करते और अपनी गलतियों को बार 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 रिपीट करते हैं। लाइक जेरोम, जेरोम की ही तरह they too are mistaken about their talent to pack stuff and are over confident about their performance.
तो सेम मैनर में जिस तरीके से हमारे नरेटर होते हैं, इन्हें भी गलत फहमी हो जाती है कि भाई हम में बहुत टैलेंट है, है ना, चीज़ों को स्टफ यानी चीज़ों को पैक करने का, और बहुत ही ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं अपनी परफॉर्मेंस को लेके कि भाई हम तो बिल्कुल तोड़ आएंगे। दे डैमेज और स्पॉइल मेनी थिंग्स, बहुत चीज़ों का नुकसान करते हैं, जैसे कि कप हो गया, पाइज हो गई, टोमेटो हो गए, बटर हो गए, लेमन्स हो गए। Their action amuses the reader, ठीक है, तो भाई ऑब्वियसली हमें पढ़ते हुए मज़ा तो आया है ना। अम्यूजेस यानी it kind of create a comic effect, है ना, हमें हंसाती है। Specially when they misplace the butter, है ना, वो बटर वाली बात पे अपने को बहुत हंसी आई थी और फिर उन्होंने उसको पूरी जगह पे ढूंढा। Somehow, in spite of making a fool of themselves while packing for the trip, they don't believe in any blame game and ignore each other mistake. पर एक चीज यहाँ पर इन लोगों में भी है कि उन्होंने एक दूसरे को ब्लेम नहीं किया, है ना, कि यार ये तेरी वजह से हुआ, ये खराब हो गया, ये तेरी वजह से हुआ, नहीं। उन्होंने फाइनली packing खत्म करी, एक दूसरे की गलतियां इग्नोर करी, है ना, एंड उसके बाद सोने चले गए। So they don't believe in any kind of blame game, और उन्होंने क्या किया, एक दूसरे की गलतियों को इग्नोर किया। नेक्स्ट भाई हमारा कैरेक्टर है मॉन्टमोरेंसी, राइट। ये मेरे साथ हमेशा होता है इवन इन माई क्लासेस कि मैं जब भी सोचती हूँ कि ओह मेरे पास तो हाईलाइटर है, यहाँ पर मैं ओवर कॉन्फिडेंट हो जाती हूँ और वो हमेशा पेन निकल आता है। सो या मॉन्टमोरेंसी, ये कौन है बेटा? ये पेट डॉग है किसका? जेरोम का, जॉर्ज का, हैरिस का। ऑल राइट, तो ही इज अ पैम्पर्ड पेट, भाई बहुत ही लाड प्यार से रखा है और उसको बिल्कुल भी लाइक अपने बिहेवियर पे, बर्ताव पे कोई रेस्ट्रेंट यानी कि कोई रुकावटें नहीं है। His animal instinct to probe everything creates a nuisance for his master, यानी कि दैट इंस्टिंक्ट ना कि उसको हर जगह होना है, उसको ये चीज़ भी करनी है, ये भी करना है, इसमें भी पैर देना है, यहाँ पर भी जाना है, इन चीज़ों से बहुत ही ज़्यादा क्या होती है, दिक्कतें आती हैं किसको, उसके मास्टर्स को। He likes to be a part of all the activities going on in the house. अब उसको क्या चाहिए भाई, जैसे छोटा बच्चा होता है, है ना, कुछ भी हो रहा होता है वो वहाँ पहुंच जाता है, उसे मज़ा आता है। सिमिलर तरीके से जब ये डॉगी देखता है कि यार यहाँ क्या चल रहा है, इसको बड़े मज़े आते हैं देखकर, राइट, तो he wants to be a part of that activity कि यार मेरे को भी लो, मेरे को अकेला मत छोड़ो, ठीक है। और बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है क्या देखकर, लड़कों को देखकर कि ये कैसे चीज़ों को पैक कर रहे हैं। He doesn't mind being shouted at, है ना, ये भी पढ़ा था कि भैया उस पर चिल्ला लो, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। And does not even respond when they try to move him away from the packed stuff. और जब वो ट्राई करते हैं कि भैया ये थोड़ा सा अलग हो जाए, चला जाए यहाँ से, ये जो स्टफ हमने पैक किया यहाँ से उठ जाए, तो वो बिल्कुल बॉदर भी नहीं होता, नहीं सुनता, नहीं सुनूंगा, ठीक है। तो कुछ ऐसा है ये डॉगी।
सुपर एनर्जाइज्ड है, ठीक है, और जो उसकी प्रेजेंस है ना स्टोरी में, इसकी वजह से ये जो पूरी कहानी है ये और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और भी ज़्यादा अम्यूजिंग बन जाती है रीडर्स के लिए, ठीक है ना। यानी कि और भी ज़्यादा अपने को मज़ा आता है, एक कॉमिक इफेक्ट प्रोड्यूस होता है एंड हम लोग इसे बहुत ही ज़्यादा इंजॉय करते हैं। सॉर्टेड। सो आई होप कि यार packing चैप्टर आप लोगों को क्लियर होगा। Waiting for all your comments. मेरे को कमेंट करके बताओ समझ में आया कि नहीं, ठीक है, कैसा लगा। And I will see you guys in the next chapter. तब तक के लिए अपना ख्याल रखो। Bye bye, take care.